प्रश्न पच्चीस, दिए गए आकृति में रेखाएं PQ और RS परस्पर बिंदु O पर प्रतिच्छेद करती हैं। यदि कोण POR अनुपात कोण ROQ बराबर पाँच अनुपात सात है तो सभी कोण ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे पहले हम आकृति को बना लेते हैं। तो RS और PQ, तो यहाँ पे P Q R S, यहाँ पे O है। तो कह रहा है कि दिए गए आकृति में रेखाएं PQ और RS परस्पर बिंदु O पर प्रतिच्छेद करती हैं। देखिए PQ और RS दोनों प्रतिच्छेद कर रहा है इस बिंदु पे, O पे, O बिंदु पे। यदि कोण POR, यदि कोण POR, देखिए कोण POR ये हो गया POR, तो कोण POR इसको कहेंगे, इस कोण को, अनुपात कोण ROQ, ROQ ये हो गया, ये कोण, देखिए कोण ROQ इस कोण को कहेंगे। तो कोण POR और कोण ROQ का अनुपात कितना दिया हुआ है, पाँच अनुपात सात, ये दोनों का अनुपात दिया हुआ है पाँच अनुपात सात। तो सभी कोण ज्ञात करना है यहाँ पे। तो यहाँ पे हम लिखेंगे माना कि कोण POR बराबर पाँच एक्स डिग्री और कोण ROQ, ROQ बराबर सात एक्स डिग्री। तो कोण POR और कोण ROQ का अनुपात दिया हुआ है पाँच अनुपात सात, तो कोण POR का अनुपात है पाँच, तो उसको हम पाँच एक्स डिग्री मान लेंगे एक्स के रूप में, यानी एक्स गुना करके मान लेंगे। और कोण ROQ का अनुपात सात दिया हुआ है तो उसको हम सात एक्स डिग्री मान लेंगे, यानी एक्स गुना करके, इस तरह लिख लेंगे। अब लिखेंगे चूंकि, चूंकि POQ, चूंकि POQ एक सरल रेखा है, तो POQ क्या है, देखिए POQ क्या है, एक सरल रेखा है, यानी एक सीधी रेखा है।
तो लिखेंगे चूंकि पी ओ क्यू एक सरल रेखा है, तो जब सरल रेखा है तो इस सरल रेखा पे 180 डिग्री का कोण बनता है, तो लिखेंगे अतः कोण पी ओ क्यू बराबर 180 डिग्री। पी ओ क्यू बराबर कितना होगा? 180 डिग्री। क्यों होगा? रैखिक युग्म से, रैखिक युग्म। तो सरल रेखा पे 180 डिग्री का कोण बनता है, उसको रैखिक युग्म कहते हैं। ठीक है, तो क्योंकि पी ओ क्यू क्या है? एक सरल रेखा, इसीलिए कोण पी ओ क्यू बराबर क्या हो जाएगा? 180 डिग्री। अतः अब देखिए कोण पी ओ क्यू को हम लिख सकते हैं कोण पी ओ आर जोड़ कोण आर ओ क्यू बराबर 180 डिग्री। तो कोण पी ओ क्यू को हम लिख सकते हैं कोण पी ओ आर जोड़ कोण आर ओ क्यू। देखिए कोण पी ओ क्यू यानी ये पूरा, ये पूरा कोण हो जाएगा कोण P O Q. P O Q क्या है? एक सरल रेखा है। देखिए ये पी क्यू क्या है? एक रेखा है। तो इस रेखा पे कौन सा कोण बन रहा है? कोण पी ओ क्यू बन रहा है ये पूरा। तो इस कोण में ये दोनों कोण आ गया, यानी कोण पी ओ आर और कोण आर ओ क्यू, ये दोनों कोण आ गया। तो ये दोनों कोण को जोड़ेंगे तो 180 डिग्री हो जाएगा। तो कोण पी ओ आर जोड़ कोण आर ओ क्यू बराबर 180 डिग्री, इस तरह लिख लेंगे। तो कोण पी ओ क्यू के जगह पे लिख लेंगे कोण पी ओ आर जोड़ कोण आर ओ क्यू बराबर 180 डिग्री। अब देखिए कोण पी ओ आर कितना है? कोण पी ओ आर को हम पाँच एक्स डिग्री माने हैं और कोण आर ओ क्यू को सात एक्स डिग्री माने हैं, तो वहाँ पर लिख देंगे कोण पी ओ आर के जगह पे लिखेंगे पाँच एक्स डिग्री जोड़ कोण आर ओ क्यू के जगह पे लिखेंगे सात एक्स डिग्री बराबर 180 डिग्री। तो पाँच एक्स डिग्री जोड़ सात एक्स डिग्री कितना हो जाएगा? सात पाँच बारह, यानी बारह एक्स डिग्री हो जाएगा बराबर 180 डिग्री। तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा? अतः एक्स बराबर एक सौ अस्सी बटा बारह, यानी कितना आ जाएगा? तो बारह यहाँ पे एक्स के साथ गुना में है, तो बारह को जब बराबर के दाएं तरफ लाएंगे तो भागा में हो जाएगा। तो 180 को बारह से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा? पंद्रह डिग्री, यानी एक्स बराबर आ गया पंद्रह डिग्री। एक्स बराबर कितना आ गया? पंद्रह डिग्री। तो लिखेंगे अतः कोण पी ओ आर बराबर कितना माने थे, पाँच एक्स डिग्री माने थे कोण पी ओ आर को, तो पाँच गुना पंद्रह डिग्री हो जाएगा, क्योंकि एक्स बराबर कितना आ गया पंद्रह डिग्री, तो एक्स के जगह पे पंद्रह डिग्री लिखेंगे तो कितना आ जाएगा, पंद्रह पचे पचहत्तर, यानी पचहत्तर डिग्री। कोण आर ओ क्यू बराबर सात एक्स डिग्री। कोण आर ओ क्यू को कितना माने थे, सात एक्स डिग्री माने थे, तो एक्स बराबर आ गया है पंद्रह डिग्री, तो पंद्रह सते एक सौ पाँच डिग्री, तो कोण आर ओ क्यू कितना हो गया एक सौ पाँच डिग्री। तो ये दोनों कोण ज्ञात हो गया है। अब यहाँ पे कह रहा है कि सभी कोण ज्ञात कीजिए, तो देखिए कोण पी ओ आर कितना आ गया पचहत्तर डिग्री, ये कोण आ गया है पचहत्तर डिग्री और ये कोण आ गया है एक सौ पाँच डिग्री, ठीक है। अब देखिए जब दो रेखा प्रतिच्छेद करता है तो ये भी पचहत्तर डिग्री हो जाएगा, शीर्षाभिमुख कोण बराबर होता है, देखिए इधर का कोण और इधर का कोण दोनों बराबर हो जाएगा शीर्षाभिमुख कोण से। उसी तरह इधर का कोण और इधर का कोण बराबर होगा, यानी एक सौ पाँच डिग्री लिखेंगे, तो ये कोण और ये कोण बराबर हो जाएगा, ये कोण और ये कोण बराबर हो जाएगा, शीर्षाभिमुख कोण इसको कहते हैं। तो कोण आर ओ क्यू के बराबर हो जाएगा कोण पी ओ एस और कोण पी ओ आर के बराबर हो जाएगा कोण क्यू ओ एस। तो चारों कोण यहाँ पे ज्ञात हो गया है, तो लिखेंगे कोण क्यू ओ एस या एस ओ क्यू भी लिख सकते हैं, तो कोण एस ओ क्यू बराबर हो जाएगा कोण पी ओ आर बराबर पचहत्तर डिग्री। देखिए कोण पी ओ आर कितना है पचहत्तर डिग्री है, तो कोण एस ओ क्यू और कोण पी ओ आर बराबर होगा, क्यों होगा तो यहाँ पे लिख देंगे शीर्षाभिमुख कोण, तो यहाँ पे लिखेंगे शीर्षाभिमुख कोण, तो कोण एस ओ क्यू बराबर पचहत्तर डिग्री हो जाएगा। अब कौन सा कोण बच गया यहाँ पे, तो कोण P O S, P O S, तो कोण पी ओ एस बराबर हो जाएगा कोण आर ओ क्यू, आर ओ क्यू बराबर 105 डिग्री। देखिए कोण आर ओ क्यू कितना लाए थे, 105 डिग्री, तो कोण पी ओ एस और कोण आर ओ क्यू दोनों बराबर होगा शीर्षाभिमुख कोण से, क्योंकि दोनों शीर्षाभिमुख कोण है। तो इस तरह चारों कोण यहाँ पे ज्ञात हो गया है। कोण पी ओ आर हो गया 75 डिग्री, कोण आर ओ क्यू हो गया 105 डिग्री, कोण एस ओ क्यू हो गया 75 डिग्री और कोण पी ओ एस हो गया 105 डिग्री।